आज का हमारा टॉपिक है व्हाट इज़ क्विक सॉर्ट. आज हम आपको क्विक सॉर्ट के बारे में बताएंगे कि क्विक सॉर्ट क्या होता है, किसे कहते हैं। साथ ही साथ हम देखेंगे write algorithm and procedure. Quick sort का एल्गोरिदम क्या होता है, यानी किस एल्गोरिदम का यूज़ करके प्रोग्राम इंप्लीमेंट किया जाता है और ये किस प्रोसेस पे काम करता है, यानी ये काम कैसे करता है। तो सबसे पहले क्विक सॉर्ट का डेफिनेशन देख लेते हैं। The quick sort algorithm items to separate the list of elements into two parts. Quick sort में क्या होगा, हमारे पास जो भी आइटम होगा उन्हें हम दो पार्ट में सेपरेट करेंगे, उसके बाद सॉर्टिंग ऑपरेशन परफॉर्म कराएंगे हर पार्ट में, and then sort each part recursively. फिर दोनों पार्ट को हम रिकर्सिवली सॉर्ट करेंगे लेफ्ट साइड से और राइट साइड से। तो ये क्या है, it is use divide and conquer method. Quick sort भी क्या करता है, डिवाइड एंड कंक्योर टेक्निक को फॉलो करता है। जैसे मर्ज सॉर्ट, बबल सॉर्ट, उसी तरह ये भी डिवाइड एंड कंक्योर टेक्निक को फॉलो करता है। कंक्योर मतलब सॉर्टिंग और डिवाइड मतलब आइटम को दो पार्ट में डिवाइड करने के बाद सॉर्टिंग करना, उसी को बोलते हैं divide and conquer method. In this method the partition of list is performed based on the element called pivot element. Quick sort में हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास quick, divide and conquer method है उस मेथड का यूज़ करके हमारे पास जो भी एलिमेंट होगा तो फर्स्ट एलिमेंट को हम पाइवट एलिमेंट कंसीडर करेंगे और इसी पाइवट एलिमेंट के अकॉर्डिंग हम अपने एलिमेंट्स को सॉर्ट करेंगे, फिर चाहे लेफ्ट साइड से या फिर राइट साइड से। तो पाइवट एलिमेंट ऐसा एलिमेंट होता है जो हमारे पास एलिमेंट होंगे उनमें से पहले एलिमेंट को हम पाइवट कंसीडर करेंगे और राइट टू लेफ्ट हम स्मॉलर और लेफ्ट टू राइट हम ग्रेटर करेंगे। ये मैं प्रोसीजर में आपको बताऊंगा कि ये कैसे काम करता है। तो the list is divided into two partition. जब हम पाइवट एलिमेंट को लेके सॉर्ट करेंगे तो पाइवट एलिमेंट जब मिडिल में जाएगा, एट द मिडिल, तो ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा सॉर्टेड एलिमेंट। तो हम पाइवट एलिमेंट के लेफ्ट साइड वाले आइटम्स को एक एरे बनाएंगे और राइट साइड वाले आइटम को एक एरे बनाएंगे, तो हमारे पास फिर दो एरे होंगे और उन दो एरे में हम फिर सेम ऑपरेशन को परफॉर्म कराएंगे जो हमने यहाँ पे बोला कि दो पार्ट में डिवाइड होगा, फिर डिवाइड एंड कंक्योर मेथड से आइटम को रिकर्सिवली सॉर्ट करेंगे। तो यहाँ पे एक और कंडीशन है, all elements to the left pivot are smaller than. जो भी हमारा पाइवट एलिमेंट होगा, सपोज मिडिल में पाइवट एलिमेंट है तो लेफ्ट साइड का जो एलिमेंट होगा वो पाइवट एलिमेंट से स्मॉलर होगा और all elements of right of pivot element are greater और इक्वल टू पाइवट। जो भी पाइवट एलिमेंट के राइट साइड में एलिमेंट होगा जिसे हम पाइवट कंसीडर करेंगे वो राइट साइड वाला पाइवट एलिमेंट से बड़ा होगा या फिर उसके बराबर होगा। तो अभी जो मैंने डेफिनेशन में आपको बताया, हो सकता है आपको समझ में ना आया हो, तो चलिए इसका प्रोसीजर बताते हैं, तो इससे आपको क्लियर हो जाएगा।
तो अब हम प्रोसीजर जानेंगे क्विक सॉर्ट का। तो सबसे पहले हम एलिमेंट्स ले लेते हैं। तो आप कोई भी रैंडम एलिमेंट ले लेते हैं, हम लेते हैं fifty three one sixty sixty five forty five ninety thirteen sixty seven. ये हमारे पास रैंडम एलिमेंट है। अब इस एलिमेंट में जो आपको फर्स्ट एलिमेंट दिखेगा जो 50 है, वो हमारा पाइवर्ड एलिमेंट होगा। यहाँ पे कंडीशन होता है कि फर्स्ट एलिमेंट को हम एज अ पाइवर्ड कंसीडर करेंगे और इसी पाइवर्ड एलिमेंट से हम अपने सॉर्टिंग ऑपरेशन को परफॉर्म कराएंगे। तो यहाँ पे सॉर्टिंग हम दो तरीके से करेंगे। फर्स्ट सॉर्टिंग होगा right to left, right to left sorting होगा तो पाइवर्ड एलिमेंट से जस्ट लेस देन एलिमेंट को हमें लेना है। और सेकेंड सॉर्टिंग होगा लेफ्ट टू राइट। तो लेफ्ट टू राइट में हम क्या करेंगे, पाइवर्ड एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट। तो सबसे पहले सॉर्टिंग स्टार्ट करेंगे राइट टू लेफ्ट, यानी राइट तरफ से लेफ्ट लेफ्ट साइड में सॉर्टिंग करेंगे। तो सबसे पाइवर्ड से जस्ट छोटा एलिमेंट क्या है, पाइवर्ड एलिमेंट से जस्ट छोटा एलिमेंट यहाँ पे थर्टीन है। तो ये क्या करेगा, स्वैप हो जाएगा, फिफ्टी के जगह थर्टीन जाएगा, थर्टीन के जगह फिफ्टी आएगा। तो ये दोनों अपने प्लेस को चेंज करेंगे और बाकी के elements same as it is रहेंगे जैसा हमने लिखा था। तो अब हम क्या करेंगे, अब सेकंड कंडीशन हमारे पास है लेफ्ट टू राइट। जब लेफ्ट टू राइट हम एलिमेंट को सॉर्ट ऑपरेशन परफॉर्म कराएंगे, सर्च करेंगे, तो यहाँ पे पाइवर्ड एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट क्या है, तो पाइवर्ड से जस्ट ग्रेटर यहाँ पे सिक्सटी है। यहाँ पे जस्ट ग्रेटर देखना है, मतलब पाइवर्ड एलिमेंट है तो उससे थोड़ा सा बड़ा क्या है, सिक्सटी है। तो फिर ये प्लेस को चेंज करेंगे तो फिफ्टी यहाँ पे आएगा पाइवर्ड एलिमेंट और सिक्सटी वहाँ पे चल जाएगा, यानी स्वैप हो गया दोनों। अब बाकी के एलिमेंट्स रिमेनिंग वैसे ही रहेंगे जैसा हमने लिखा था। तो इधर भी वन थ्री थर्टीन। अब हमारा टाइम आ गया राइट टू लेफ्ट। तो पाइवर्ड एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट क्या है, राइट टू लेफ्ट में पाइवर्ड से जस्ट लेस एलिमेंट क्या है, तो यहाँ पे पाइवर्ड से जस्ट लेस एलिमेंट है फोर्टी फाइव, क्योंकि हम राइट टू लेफ्ट कर रहे सॉर्टिंग। तो ये दोनों भी अपने प्लेस को चेंज करेंगे। तो यहाँ पे फिफ्टी की जगह फोर्टी फाइव और फोर्टी फाइव की जगह फिफ्टी, बाकी के एलिमेंट्स रिमेनिंग वैसे ही हम लिख देंगे सिक्सटी थर्टी सिक्सटी सेवन। अब हमारा कंडीशन है left to right. Left to right में पाइवर्ड एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट, तो पाइवर्ड एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट यहाँ पे सिक्सटी फाइव है, ये दोनों भी अपने प्लेस को चेंज करेंगे। तो हमने चेंज कर दिया और बाकी के एलिमेंट्स एज it is रहेंगे, तो हम लिख देंगे Forty five one three thirteen. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाइवर्ड एलिमेंट जो था वो मिडिल में आ चुका है, दोनों साइड में फोर फोर एलिमेंट्स हो गए हैं। तो ये कंडीशन जब आया था तो हमने आपको एक बात बताया था कि अब हम जो हमारे पास एरे का एलिमेंट है उसे हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो दो पार्ट में डिवाइड करने के लिए हम लिखेंगे थर्टीन वन फोर्टी फाइव, ये हमारा लेफ्ट साइड का एलिमेंट है पाइवर्ट से, और राइट साइड का sixty five ninety sixty sixty seven. तो ये अब हमारे पास दो सब एरे हैं। अभी तक हम जब हमने सॉर्टिंग स्टार्ट किया था तो हमारे पास एक सिंगल एरे था जिसमें हमारे पास नाइन एलिमेंट्स थे, लेकिन अब हमारे पास दो एरे हैं जिन जिसमें फोर फोर एलिमेंट्स है, एक पाइवर्ट से लेफ्ट में है, एक पाइवर्ट से राइट में है। तो अब इन दो सब एरेज में भी हम सेम ऑपरेशन को परफॉर्म कराएंगे। तो फर्स्ट एलिमेंट को एज अ पाइवर्ट कंसिडर करेंगे। तो लेफ्ट वाले का फर्स्ट एलिमेंट जो पाइवर्ट कंसिडर किए वो मिडिल वाले पाइवर्ट एलिमेंट से छोटा है, जो कि आपको डेफिनेशन में बताए थे कि 50 से छोटा होगा लेफ्ट वाला सब एरे का पाइवर्ट एलिमेंट, और राइट वाले सब एरे का पाइवर्ट एलिमेंट मिडिल वाले एलिमेंट से बड़ा होगा, ग्रेटर और इक्वल हमने डेफिनेशन में बोला था। तो अब इसे भी हम सेम ऑपरेशन से सॉर्ट करेंगे। सबसे पहले राइट टू लेफ्ट करते हैं, तो 13 से जस्ट छोटा क्या है, वन। तो ये दोनों अपने प्लेस को चेंज करेंगे, तो यहाँ 13 आएगा, यहाँ पे 1 जाएगा, 3 और 45 एज it is रहेंगे। तो अब फिर हम क्या करेंगे, लेफ्ट टू राइट करेंगे, तो 13 से जस्ट बड़ा क्या है, तो यहाँ पे तो कोई बड़ा नहीं है, 45 तो 13 के राइट साइड में है, वो हम कंसिडर नहीं करेंगे। अब हम क्या करेंगे, दो एलिमेंट्स को लेके चलेंगे, यानी लेफ्ट टू राइट जब सर्च करना है तो पाइवर्ट एलिमेंट से लेफ्ट में ही एलिमेंट मिलेगा, तभी हम उसे स्वैप करेंगे, नहीं तो नहीं कर सकते। तो अब हमारे पास दो एलिमेंट है, तो वन को पाइवर्ट कंसिडर करेंगे, तो राइट टू लेफ्ट सॉर्ट करेंगे तो थ्री ही बड़ा है तो थ्री अकेले नीचे आएगा, तो यहाँ पे थ्री आ गया। तो ये लेफ्ट वाला सब पार्ट हो गया हमारा। अब राइट वाले को हम देखते हैं, तो पाइवर्ट एलिमेंट 65 है, तो इससे जस्ट छोटा क्या है, 60। तो ये दोनों प्लेस को चेंज करेंगे, 65 यहाँ जाएगा, 60 65 की जगह पे आएगा, बाकी के एलिमेंट्स एज it is रहेंगे। तो अब हमारे पास क्या है, अब हमारा जो पाइवर्ट एलिमेंट है उससे जस्ट बड़ा क्या है, तो उससे जस्ट बड़ा 90 है। तो ये दोनों भी अपने प्लेस को क्या करेंगे, चेंज करेंगे। तो यहाँ पे 90 एलिमेंट जो हमारा था वो आ गया। तो अब इसके लिए हमारा कंडीशन फिर से हो गया। अब हम सॉर्ट करेंगे एलिमेंट। तो अभी हमारा पाइवर्ट एलिमेंट 65 है, तो उससे राइट साइड में जो दो बड़े एलिमेंट्स है 90 और 67, ये दोनों एलिमेंट्स अब हमारे पास रिमेनिंग बचे हैं सॉर्टिंग के लिए। तो इसे हम लिख देते हैं 90 और 65।
सिक्सटी सेवन तो यहाँ पे हमारा पाइवर्ड एलिमेंट होगा नाइन्टी तो राइट साइड में हम सर्च करेंगे जस्ट छोटा एलिमेंट तो सिक्सटी फाइव ही है जस्ट छोटा। तो यहाँ पे सिक्सटी फाइव नाइन्टी के जगह पे जाएगा नाइन्टी सिक्सटी सेवन के जगह पे जाएगा। सिक्सटी सेवन है यहाँ पे। तो ये हमारा सोर्टेड ऑर्डर में एलिमेंट आ चुका है। अब इसे अगर हम एज अ रिजल्ट लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? सबसे पहले वन, उसके बाद थ्री, उसके बाद थर्टीन, फिर फोर्टी फाइव, फिर हमारा middle of pivot element fifty, उसके बाद हमारा हो गया सिक्सटी, फिर सिक्सटी फाइव, उसके बाद सिक्सटी सेवन, उसके बाद नाइन्टी। तो यहाँ पे आप कंडीशन में देख सकते हैं सॉर्टेड ऑर्डर में आने के बाद ये कंडीशन इस कंडीशन पे काम कर रहा है। सबसे पहले हमारे पास एरे था, स्टार्टिंग में फर्स्ट एलिमेंट को हमने पाइवट कंसिडर किया, राइट टू लेफ्ट पाइवट से जस्ट स्मॉलर एलिमेंट को हमने लिया, लेफ्ट टू राइट पाइवट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट को लिया। ये प्रोसेस हमने किया जब pivot element at the middle आ गया तो हमने एरे को दो सब पार्ट में डिवाइड कर दिया, left sub part right sub part. उसके बाद उन दोनों सब पार्ट में हमने सेम ऑपरेशन को परफॉर्म कराया। तो लेफ्ट सब पार्ट में जितने भी एलिमेंट हैं वो पाइवर्ड एलिमेंट से स्मॉलर हैं और राइट सब पार्ट में जितने भी एलिमेंट है पाइवर्ड एलिमेंट से ग्रेटर। ये हमने डेफिनेशन में आपको ऑलरेडी लिखा दिया है। उसके बाद इन दो सब एरेज में हमने सेम ऑपरेशन को परफॉर्म कराया जो हमने सिंगल में किया था, तो हमारा एलिमेंट सोर्टेड ऑर्डर में प्रिंट में मिल गया। आप देख सकते हैं one three thirteen forty five fifty sixty sixty five sixty seven nineties. अब इसका एल्गोरिदम देखते हैं कि एल्गोरिदम क्या होता है क्विक सॉर्ट का। एल्गोरिदम जानते हैं क्विक सॉर्ट का, तो स्टेप बाय स्टेप एल्गोरिदम लिखा जाता है। तो स्टेप वन में हमने लिखा बिगिन, स्टेप टू में क्या लिखा है हमने, select the start element of array as a pivot element. हम क्या करेंगे, एरे का जो एलिमेंट होगा फर्स्ट एलिमेंट यानी जो स्टार्टिंग एलिमेंट होगा उसे हम as a pivot element consider करेंगे। चलिए अब प्रोसीजर में दिखाते हैं आपको। यहाँ पे प्रोसीजर में हमने क्या किया, स्टार्टिंग एलिमेंट हमारा 50 था तो हमने इसे as a pivot element consider किया। स्टेप थ्री में हमने लिखा है scan and find smallest element from right side of array. इसका मतलब होता है एरे के राइट साइड से यानी राइट टू लेफ्ट में हम स्कैन करेंगे और फाइंड करेंगे स्मॉलेस्ट एलिमेंट को जो कि पाइवर्ड एलिमेंट से होगा। तो चलिए प्रोसीजर में दिखाते हैं आपको। तो ये हमारा एलिमेंट था, तो हमने स्कैन और फाइंड करना चालू किया राइट साइड से लेफ्ट के साइड में। तो पाइवर्ड एलिमेंट से स्मॉलेस्ट एलिमेंट यहाँ पे थर्टीन है, तो हमने उसके बाद क्या किया, इंटरचेंज कर दिया। तो स्टेप फोर में हमने लिखा है इंटरचेंज बोथ एलिमेंट्स, यानी जो एलिमेंट्स हमारा स्मॉलेस्ट फाइंड हुआ था उस एलिमेंट के जगह हम पाइवर्ड के लिखेंगे और पाइवर्ड एलिमेंट के जगह फाइंडिंग एलिमेंट को लिखेंगे जो हमने फाइंड किया। स्टेप फाइव में हमने लिखा है scan and find all the biggest element from left side of array.
एरे के लेफ्ट साइड से हम स्कैन करना चालू करेंगे और बिगेस्ट एलिमेंट को फाइंड करेंगे जो कि पाइवट एलिमेंट से जस्ट बड़ा एलिमेंट होगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, सेम प्रोसेस करेंगे, इंटरचेंज बोथ एलिमेंट्स। तो चलिए प्रोसीजर में दिखाते हैं। तो यहाँ हमने लेफ्ट साइड से स्कैन करना चालू किया तो हमने फाइंड किया 60 को जो कि पाइवट एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर है। तो ये दोनों अपने प्लेस को इंटरचेंज करेंगे तो 50 यहाँ आया, 60 यहाँ गया। Repeat the above process until all the elements of left side are smaller and right side elements are greater than pivot element. यानी इस प्रोसेस को हम तब तक रिपीट करते जाएंगे जब तक हमारा जो पाइवट एलिमेंट है उसके लेफ्ट साइड के सारे एलिमेंट्स स्मॉलर होना चाहिए पाइवट से और राइट साइड के सारे एलिमेंट ग्रेटर होने चाहिए पाइवट एलिमेंट से। चलिए दिखाते हैं प्रोसीजर में। तो हमने जब स्कैन किया, सॉर्ट किया, तो यहाँ पे हमारा पाइवट एलिमेंट आ गया। तो हमने एरे को दो पार्ट में जब डिवाइड किया तो पाइवट एलिमेंट से स्मॉलर एलिमेंट्स हैं राइट लेफ्ट साइड में और पाइवट एलिमेंट से ग्रेटर एलिमेंट है राइट साइड में। स्टेप सेवन में हमने लिखा है now we have two sub list are available, apply same process on each sub list until all the elements of array are not sorted. अब हमारे पास क्या है, दो सब एरे है, दो एरे है हमारे पास। तो उन दो एरे में हम सेम प्रोसेस को अप्लाई करेंगे जो हमने फर्स्ट सिंगल एरे में स्टार्टिंग में किया था। तो हमारे एलिमेंट्स को हम तब तक इस प्रोसेस को करेंगे जब तक सॉर्टेड ऑर्डर में नहीं अरेंज हो जाते। प्रोसेस में देखते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास दो सब लिस्ट है, एक लेफ्ट साइड है पाइवट से, एक राइट साइड है पाइवट से। तो इन सब लिस्ट में हम सेम प्रोसेस को परफॉर्म कराएंगे जो हमने इन सिंगल सब लिस्ट में किया था। तो ये तब तक करेंगे हम जब तक एलिमेंट सॉर्टेड ऑर्डर में प्रिंट नहीं हो जाते हैं। स्टेप एट में हमने लिखा है एग्जिट, यानी ये था हमारा क्विक सॉर्ट का एल्गोरिदम। I hope कि आपको एल्गोरिदम समझ में आया होगा। आप इस एल्गोरिदम का यूज़ करके कैसे ये काम करता है आपको पता चल गया तो आप प्रोग्राम इंप्लीमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हम प्रोग्राम भी बनाएं तो हमें कमेंट करके बताइए, तो मैं इसके ऊपर प्रोग्राम बना दूंगा। Thank you friends.